Hello guys, welcome back to my channel Mummy Da Dhaba. Eid आने वाली है तो क्या आपने सोचा है कि सेवइयों को कुछ अलग तरह से बनाया जाए? अगर नहीं सोचा है तो इस ईद पे बनाएँ स्पेशल कस्टर्ड वाली लच्छा सेवई। क्रीमी टेक्सचर वाली कस्टर्ड सेवई को आप ईद के एक दिन पहले बनाकर फ्रीज़ में रख दें और ईद के दिन फटाफट सर्व करें। इसे बनाना एकदम आसान है। चलिए तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए फ्लेम को ऑन कर लें और कढ़ाई को गर्म होने दें। यहाँ पे मैंने दो piece लच्छा लिया है। लच्छा को अपने हाथों से चूर कर लें। इसे बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का सा मोटा मोटा रहने दें। लच्छे को चूर करने के बाद इसे एक साइड में रख लें। कढ़ाई गर्म हो चुका है, इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल दें। घी को अच्छे से मेल्ट होने दें। घी के गर्म होने पर हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ बादाम डाल दें। एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ Pista, एक बड़ा चम्मच काजू को भी तोड़कर मिला लें। ड्राई फ्रूट्स बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं तो इसके लिए आप फ्लेम को लो ही रखें। इन सभी चीज़ों को हल्का सा फ्राई करने के बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच किशमिश मिला लेंगे। किशमिश को फ्राई करने में बहुत कम टाइम लगता है, इसलिए इसे लास्ट में मिलाएँ। लो फ्लेम पर ड्राई फ्रूट्स को दो मिनट फ्राई करने के बाद इसे निकाल लें। ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने के बाद इसे भी एक साइड में रख लें। कढ़ाई में घी बचा हुआ है तो इसी घी में हम चूर किए हुए लच्छे को मिलाकर थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। लच्छा तो वैसे ऑलरेडी फ्राई किया हुआ आता है, लेकिन आप इसे घी में थोड़ी देर के लिए और भून लेंगी तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। घी में भुने हुए लच्छे में से एक चमची छोटी कटोरी में निकाल लें। लच्छा को हल्का सा फ्राई करने के बाद इसमें दो कप दूध मिला लें। दूध आप जो भी घर में इस्तेमाल करती हैं उसे ही मिलाएं। लच्छा को दूध के साथ मिक्स करते हुए थोड़ा सा चला लें। थोड़ा सा केसर अगर आपके पास हो तो इसे मिला लें, वैसे ये ऑप्शनल है। इसी के साथ इसमें आधी चमची हरी इलायची पाउडर मिला लें। साठ ग्राम चीनी मिला लें। चीनी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। थोड़ा सा चला लें इसे। यहाँ पे दो बड़े चम्मच मैंने Vanilla custard powder लिया है। custard powder को ठंडे दूध में घोल लें। कस्टर्ड को घोलने के लिए दूध रूम टेम्परेचर पे चाहिए, इसमें गर्म दूध का इस्तेमाल नहीं करना है। फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स को भी इसमें मिला लें।
Custard powder को भी हल्का सा मिलाने के बाद एक हाथ से मिलाएँ और एक हाथ से चलाती रहें। इस समय फ्लेम को मीडियम कर लें और इन सभी चीज़ों को अच्छे से दो तीन मिनट के लिए पकने दें। आप इसे बराबर से चलाती रहें। इसे हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। ये देखने में अभी आपको लिक्विड जैसा लग रहा है, लेकिन ठंडा होने के बाद ये गाढ़ा हो जाएगा। इसे इसी तरह का रखना है हमें। अब फ्लेम को ऑफ़ कर दें। चलिए तो हम इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे गर्मा गर्म खाएँ या ठंडा करके, दोनों ही सूरत में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और थोड़े से फ्राई किए हुए सेवई से इसकी गार्निशिंग कर दें। लीजिए तो आपके लिए इस Eid special custard wali lachha sewai ready हो चुकी है। आप भी हमारी रेसिपी को फॉलो करते हुए क्रीमी टेक्सचर वाली लच्छा सेवई बनाएँ, सभी लोग बहुत पसंद करेंगे। आपको हमारे स्पेशल कस्टर्ड वाले लच्छा सेवई की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना एकदम ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Okay, bye.